जय श्री कृष्णा भक्तों, हमारे B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी भक्तों का स्वागत है। भक्तों, वैशाख मातम की दसवें दिन की कथा का वर्णन कर रहे हैं। कार्तिकेय जी के जन्म की कथा, भगवान शिव जी के इस महत्व की कथा को श्रवण करने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिलती है और संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त होता है। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपेत्थयम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशिकारिकं नमामि विघ्नेश्वर पादपङ्कजम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सब द्वारन को छोड़ के आयो तेरे द्वार, श्री वृषभान की लाडली जरा मेरी ओर निहार। कथा प्रारंभ होते हैं सुनहु वीर हनुमान, राम लखन सिय जानकी सदा करो कल्याण। सर्वप्रथम भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों में प्रणाम करके श्री व्यास जी महाराज, सरस्वती देवी एवं सदगुरुदेव के चरणों का ध्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पूजनों का आशीर्वाद लेते हुए भगवान श्री बांके बिहारी मुरली मनोहर लाल से प्रार्थना करते हैं, गोविंद हमको सद्बुद्धि देना, धर्म का रास्ता दिखाना, अपनी भक्ति और कृपा दृष्टि सदा बनाए रखना। बोले वैशाख मातम की जय। श्री सूजी महाराज कहते हैं कि ऋषिवरों, देवऋषि नारद जी राजा अम्बरीश से कहते हैं कि राजन, सतदेव ब्राह्मण ने मिथिलापुरी के राजा श्रुतकीर्ति को जब वृत्तांत सुनाया, सती के शरीर त्यागने का वृत्तांत सुनाया, तारकासुर का इतिहास सुनाया, तब मिथिलपुरी के राजा ने पूछा, है ब्रह्मदेव, कामदेव जब भगवान शिव जी की क्रोधाग्नि से जल करके भस्म हो गया, भगवान शिव जी ने कामदेव को भस्म कर दिया, तो उसकी उत्पत्ति दोबारा से कैसे हुई? सतदेव स्वामी कार्तिक के जन्म की कथा कहने लगे, जिसके सुनने से सभी प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं, यश संतान की प्राप्ति होती है, सभी प्रकार के रोगों का नाश होता है।
सतदेव ब्राह्मण कहते हैं कि हे राजन, महादेव जी ने कामदेव को भस्म कर दिया तो उसकी स्त्री रति मूर्छित हो गई और चेतना होने पर विलाप करने लगी, शरीर त्यागने का विचार किया। अंतिम क्रिया करने के लिए बसंत को बुलाया। बसंत ने आकर के रति को समझाया कि देवी, आत्मगत, आत्महत्या करना आत्महत्या करना मान पाप है, ये धर्म नहीं है। लेकिन रति के ना मानने पर बसंत ने नदी के तट पर एक चिता रति को सती होने के लिए तैयार करी। रति गंगा में स्नान करके संपूर्ण क्रिया से निश्चित होकर के अपने पति का ध्यान करके चिता में प्रवेश करने लगी। उसी समय पर आकाशवाणी हुई कि हे कल्याणी, हे पति में प्रेम रखने वाली, तू चिता में प्रवेश मत कर। तेरा पति महादेव की कृपा से यदुवंशी भगवान श्री कृष्ण के अंश के द्वारा द्वापर युग में पुनः उत्पन्न होगा। ऐसे उसके क्रम से दो जन्म होंगे। दूसरे जन्म में श्री कृष्ण से रुक्मणी के गर्भ से तेरा पति उत्पन्न होगा, उसका नाम प्रद्युम्न होगा। तो ब्रह्मा के श्राप से शंकर के घर में यानी कि उस समय पर एक शंकरासुर नाम का राक्षस होगा, उस राक्षस के घर में निवास करेगी, तेरा पति वहीं पर तुझे प्रद्युम्न के रूप में प्राप्त होगा। ऐसा कहकर के आकाशवाणी समाप्त हो गई। तब रति ने चिता में प्रवेश नहीं किया। फिर सब देवताओं ने रति को वरदान दिया, उसको शांत किया और कहे, काम प्रिय, अब तेरा पति अनंग कहलाएगा, अंग वालों की तरह मरा हुआ भी दिखाई देगा। यानी तेरा पति जो है अदृश्य रूप से सभी को इस समय भी व्यापेगा, अनंग रूप से बिना अंग के भी तेरे सामने इस समय दिखाई देगा, तेरे साथ रहेगा। पूर्व कल्प में तेरा पति सुंदर नाम का राजा था, उस जन्म में तू उसकी पत्नी रज शंकर कारणी हुई थी, इसी से तेरी दशा हुई है। तू वैशाख के महीने में प्रातः काल मंदाकिनी नदी में स्नान कर, भगवान मधुसूदन का पूजन कर, उनकी दिव्य कथा सुन, अशून्य शयन नाम का व्रत आरंभ कर। ऐसा करने से तेरा पति अवश्य तुझे मिल जाएगा, इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। रति को इस प्रकार से आज्ञा दे करके, वरदान होकर दे करके सभी देवता अपने अपने स्थान को चले गए। रति भी कलेश से निवृत्त हो गई और रति जो है गंगा स्नान करके अशून्य व्रत धारण करके उसने वैशाख मातम की कथा श्रवण करना, वैशाख स्नान करना प्रारंभ किया। जैसे स्नान प्रारंभ किया, उसका पति बिना शरीर के भी आत्मा के रूप में रति को दिखाई देने लगा। पूर्व कल्प में ये बड़ा धर्मपरायण राजा था, परंतु वैशाख के महीने में इसने वैशाख के महीने में भी निषिद्ध कर्म करे, इस कारण से परमात्मा का पुत्र होने पर भी अंगहीन हुआ। जब महादेव जी अंतर्ध्यान हो गई, तब पार्वती भी इधर निराश होकर के सोचने लगी, अब क्या करूं? तब पिता हिमवान उन्हें अपने घर ले गए। पार्वती जी शंकर जी के रूप गुणों को देख करके मोहित हो चुकी थी। हे राजन, शंकर जी को अपना पति बनाने की ठान करके गंगा जी के किनारे माता पार्वती ने तपस्या प्रारंभ कर दी। वो माता पिता आज के समझाने पर भी भूखी प्यासी जटाएं बढ़ा करके हजारों वर्षों तक महालिंग की पूजन करती रही और शिव जी की पूजा करते हुए शिव जी के ध्यान में मग्न रही। महादेव जी सायकाल ब्रह्मचारी के वेश में उनके सामने उनकी पर्णकुटी पर अनेक प्रकार की परीक्षा लेने के लिए आए। माता पार्वती की महादेव जी ने अनेक प्रकार से परीक्षा ली। उनकी परीक्षा में उन्हें सफल देख करके बोले कि हे भद्रे, मैं तुम्हारी इस तपस्या से प्रसन्न हूँ, तुम्हारी मन में जो भी इच्छा है मुझसे वरदान मांगो। पार्वती ने कहा, हे रुद्र, तुम मेरे पति हो, तथास्तु ऐसा ही हो। ऐसा कहकर के महादेव जी अंतर्ध्यान हो गए। इसके बाद में सप्तऋषियों को बुला करके हिमाचल के पास भेजा। ये सप्तऋषि हिमाचल के पास पहुंचे। हिमाचल के पूछने पर कहा कि राजन, तुम्हारी कन्या पार्वती जो पहले दक्ष की पुत्री थी, अपने पिता के यज्ञ में शरीर त्याग करके तुम्हारे घर में जन्म लिया है, इसका विवाह महादेव जी से कर दो। ये बात सुनकर के हिमाचल ने कहा कि मेरी बेटी पार्वती महादेव को ही अपना पति बनाने के लिए घोर तप कर रही है। मैं भी अत्यंत हर्ष के साथ में अपनी कन्या महादेव जी को देने का संकल्प कर चुका हूँ। अब आप वहां पधारें जहाँ महादेव जी हैं और मेरी पुत्री के विवाह के लिए उन्हें तैयार करें। हिमाचल का उत्तर लेकर के सप्तऋषि महादेव जी के पास पहुंचे। विवाह निश्चित हो गया। तब तो लक्ष्मी आज सभी देवियां, विष्णु आज सभी देवता बराती होकर के महादेव जी की बारात में चले। भगवान शिव जी के विवाह में सभी सम्मिलित हुए।
उस समय छह मात्र का आदमी भूत गणों को साथ लेकर बैल पर सवार होकर के महादेव जी चल विवाह के लिए चल पड़े। उस समय शंख मृदंग अनेकों प्रकार के बाजे बजने लगे, बेज की ऋतुओं के पाठ होने लगे। हिमाचल की पुरी में सभी देवताओं के साथ में और भूत गणों के साथ में महादेव जी विवाह के लिए पहुँचे। शुभ लगन में शिव पार्वती जी का विवाह संपन्न हो गया, जिससे त्रिलोकी में आनंद छा गया। विवाह उत्सव होने पर शंकर पार्वती जी स्वच्छंदता से हिमाचल के शिखर पर सहस्त्र दिव्य वर्ष तक रमण करते रहे। महादेव जी के द्वारा पार्वती के साथ नित्य रमण करने से उस समय गर्भधारण नहीं हो पा रहा था। सभी देवता तारकासुर के द्वारा सताए जा रहे थे। उन्होंने सोचा कि कार्य की सिद्धि बड़ी कठिन है, महादेव जी को ज्ञान होना चाहिए कि गर्भ धारण होना आवश्यक है। ऐसा विचार करके अग्नि को महादेव जी के पास में भेजा, जहाँ शिव पार्वती जी रमण कर रहे थे। उस समय जाकर के जैसे अग्निदेव पहुँचे, अग्निदेव को देख करके लज्जा के मारे पार्वती जी दूर हो गई। तो उस समय पर भगवान शिव जी को क्रोध आया कि तू मेरा शिष्य है। हे अग्नि, तुम देवता हो, मेरे भक्त हो, तुमने ऐसे आना नहीं चाहिए। तुमने आकर के हमारे इस गृहस्थ जीवन में बाधा उत्पन्न करी है। बहुत काल व्यतीत होने पर भी पार्वती जी के गर्भ से स्वामी कार्तिक का जन्म नहीं हुआ, इसलिए जो अग्नि महादेव जी के पास आया था। महादेव जी जो है, अग्नि पर क्रोधित हो रहे थे। अग्नि से बोले कि अग्नि, मेरे तेज को तू ही धारण कर, इसलिए मैं तुझे इसे त्याग रहा हूँ। उस तेज को जो अग्निदेव ने जैसे ही ग्रहण किया तो उसी समय पर शिवजी के तेज से अग्नि के अंदर अग्नि उत्पन्न इतनी हो गई कि अग्नि भी नष्ट होने लगे। अग्नि बड़े भयभीत हुए। इस तरह से अग्नि देव जो है, महादेव जी के तेज को संभाल नहीं पाए। उन्होंने सभी देवताओं को संग ले जा करके गंगा जी के पास में स्तुति करी कि हे माता, आप देवताओं के कार्य के निमित्त इस शिव जी के तेज को धारण करें। अग्निदेव भगवान शिव जी के तेज को धारण नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इसे स्त्री धारण कर सकती है। हमारी रक्षा करो। ऐसी प्रार्थना करने पर गंगा जी ने तथास्तु का सभी देवताओं ने अग्नि से गर्भमोचन मंत्र के द्वारा आकर्षण करके भगवान शंकर जी के तेज को गंगा जी में छोड़ दिया। ये तेज बड़ा दीप्तमान था। कुछ मास तक गंगा जी उसे सहन कर सकी, परंतु गंगा जी का भी जल सूखने लग गया।
इससे जो है केवल रक्त कले, रक्त कलर का जल दिखाई देने लगा, जिससे गंगा मैया भी व्याकुल हो गई। उन्होंने जो है सर, सरपतों में जो गंगा जी किनारे सरपते होते हैं, उसमें उस तेज को छोड़ दिया। जैसे गंगा मैया ने वहाँ छोड़ा, उसके छह भाग हो गए। उस समय छह कृतिकाई छह भागों को उन्होंने इकट्ठा किया तो एक दिव्य बालक बना जिसके छह मुख हो गए। शरीर एक था, छह मुख थे, छह कृतिकाएँ उन्हें ले गईं और जाकर के उनकी देखभाल करने लगी। एक दिन जो है भगवान शिव जी पार्वती के साथ भ्रमण करते हुए जहाँ छह कृतिकाएँ जो है सरबंदों में ही कार्तिक की पालन पोषण कर रही थी, वहाँ होकर के निकले। माता पार्वती के स्तनों से दूध की धारा निकलने लगी। पार्वती जी ने महादेव जी से पूछा कि मेरे स्तनों से दूध निकलने का कारण क्या है? महादेव जी बोले कि हे देवी, तेरा पुत्र यहीं पर पास में पड़ा हुआ है। महादेव जी ने सारी बात कह सुनाई कि किस तरह से उस पुत्र का कार्तिक का जन्म हुआ है। तो उस समय पर जैसे गंगा जी के द्वारा उसका पालन पोषण छह कृतिकाओं के द्वारा रक्षा की बात सुनी, उसी समय माता पार्वती ने उसे देखा और उसे देख कर के बालक को गोदी में उठा लिया। दुग्ध पान कराने लगी। महादेव जी के साथ में माता पार्वती स्वामी कार्तिक को लेकर के कैलाश पर्वत पर आ गईं और कैलाश पर्वत पर आकर के कार्तिक का लालन पालन करने लगी। कार्तिक का लालन पालन किया। उस समय पर जो है वैशाख मास में ये सारी घटनाएँ घटित हुई थी, इसलिए वैशाख के महीने में माता पार्वती को भी कार्तिक की प्राप्ति हुई। कार्तिकेय की प्राप्ति हुई, इसलिए वैशाख के महीने में धर्म करने से स्त्रियों का विधवापन मिट जाता है और जो स्त्रियाँ वैशाख स्नान करती हैं उनको संतान की प्राप्ति होती है, पुत्र की प्राप्ति होती है। जो बीमार रहते हैं उनके रोग दूर होते हैं, जो निर्धन हैं वो धनवान होते हैं। सभी प्रकार की मनोकामना पूर्ति करने वाला ऐसा वैशाख का माध्यम है। इन्हीं स्वामी कार्तिक ने बड़े होकर के तारकासुर का वध किया था। सुतदेव जी कहते हैं कि राजन, जो लोग इस मास को बिना स्नान दान के बिता देते हैं उनके धर्म करने पर भी अनेकों प्रकार के कष्ट भोगने पाते हैं। अगर शरीर सामर्थ्य है, सामर्थ्यवान होते हुए वैशाख के मातम को जो है बिथा निकालना नहीं चाहिए। वैशाख के महीने का नियम के साथ में पालन करना चाहिए। इस तरह से वैशाख मातम की कथा श्रवण करा के स्वामी कार्तिक के जन्म की कथा सतदेव ब्राह्मण ने राजा मिथिलापुरी के राजा श्रुतकीर्ति को सुनाई। देवसीनाथ जी कहते हैं, राजन, आज की कथा कहीं पर विश्राम करते हैं, आगे की कथा कल के अध्याय में वर्णन करेंगे। कथा सदा होती रहे, सुनहु वीर हनुमान, राम लखन सिय जानकी, सदा करो कल्याण सियापति राम, जय जय राम। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय, वैशाख मातम की जय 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 श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।